हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जानकारी मित्र पर। तो दोस्तों, आज अपन बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, जिसके नवीनीकरण यानी रिन्यूअल स्टार्ट हो चुके हैं। जो आपने पिछली साल अप्रैल में ये पॉलिसी जिन्होंने भी ली थी उसको अब वो रिन्यू करवानी पड़ेगी। तो क्या पूरा प्रोसेस है आपका, इसमें मैं बात करने वाला हूँ। किन किन कैटेगरीज को रिन्यू करवाने की आवश्यकता है और जो कैटेगरीज ने अप्रैल में रिन्यू नहीं करवाया उसका क्या नुकसान आपको हो सकता है। एक बहुत बड़ा भारी नुकसान हो सकता है, जिसकी मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। क्या जो है मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में लेटेस्ट अपडेट्स क्या आई हैं उनकी जानकारी दूंगा, तमाम जानकारी मैं दूंगा जो 2022 में अपडेट की गई हैं, बजट में इसमें नई घोषणा क्या की गई है, क्या क्या ऐड किया गया, तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप राजस्थान में में चिरंजीवी योजना से जुड़े हुए हैं, आपको राशन मिलता है, आप खाद्य सुरक्षा के पात्र हैं, आप सीमांत लघु कृषक है, कृषक श्रेणी से आते हैं, या आप राजस्थान गवर्नमेंट में संविदा गवर्नमेंट कर्मचारी हैं या संविदा कर्मचारी हैं, जो भी तमाम लोगों के लिए ये वीडियो, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा दोस्तों, दबा लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। चिरंजीवी मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना की आप जानते हैं कि जिसकी शुरुआत जो है पिछले साल राजस्थान गवर्नमेंट ने की थी इसकी, और इसमें जो है आपको पहले पाँच लाख पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा दिया जा रहा था, लेकिन इस बार बजट में इसको बढ़ाकर माननीय मुख्यमंत्री राजस्थान के अशोक गहलोत जी ने जो है इसमें अब जो है आपका 10 लाख रुपए तक का आपको इसमें बीमा दिया जा रहा है। 10 लाख रुपए तक का जो है आपका जो है इलाज इसमें निःशुल्क किया जाएगा। तो ये इसमें अपडेट है जो बजट में घोषणा की गई। अब इसका क्राइटेरिया जो है 10 लाख रुपए कर दिया गया है। आगे मैं इसमें बात कर लूं, इसमें नए पैकेजेस में क्या जोड़ा गया है उसकी भी बात कर लेते हैं। इसमें किडनी ट्रांसप्लांट से लेके एंजियोग्राफी सहित 18 नए पैकेजों को योजना में शामिल किया गया। यानी किडनी ट्रांसप्लांट की मैं बात कर लूं या आपके हार्ट ट्रांसप्लांट की सात सर्जरियों को इसमें और जोड़ा गया है, उसमें डिटेल में मैं बताने वाला हूं आपको। विभिन्न बीमारियों के उपचार के पंद्रह सौ सत्तानवे पैकेजों को इस इस योजना के तहत और जोड़ा गया है। इसमें राजस्थान सरकार में इस योजना में इन पैकेजों को और जोड़ा गया है। पहले पांच लाख तक का पैकेज था इसमें, अब उसको दस लाख कर दिया गया है किडनी ट्रांसप्लांट समेत। और इसमें जो है कई अट्ठारह जो है नए पैकेजों को योजना में शामिल किया है। जो ट्रांसप्लांट के पैकेजेस हैं अट्ठारह नए शामिल किए गए हैं और विभिन्न बीमारियों के उपचार में पांच सौ सत्तानवे नए पैकेजों को इस योजना में शामिल किया गया है राजस्थान में। अब अपन बात कर लेते हैं तो किस कैटेगरी में ये निःशुल्क रहता है और किस कैटेगरी को इसमें आपको जो है पैसे भरने पड़ते हैं, यानी आपको जो है इसका प्रीमियम भरना पड़ता है। तो बात कर लूं मैं राज्य के कृषक जो लघु और सीमांत कृषक है उनके लिए ये बिल्कुल फ्री योजना है। आपको सिर्फ इसका जो है आपके ये जो योजना लागू हो जाएगी, आपको इसमें कोई जो है पैसे की जरूरत देने की जरूरत नहीं पड़ती है, आपको पॉलिसी के तहत आपके जो है ये लागू हो जाएगी। दूसरी बात कर लूं मैं खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो एनएफएसए के अंतर्गत आते हैं, जो भी परिवार खाद्य सुरक्षा यानी एनएफएसए से जुड़े हुए हैं उनका भी ये जो है योजना फ्री है, उनके लिए भी ये योजना फ्री है। और सामाजिक आर्थिक जनगणना आई I S I C C 2011 के जो भी परिवार पात्र हैं, सामाजिक जनगणना 2011 के जो परिवार पात्र हैं उनके लिए भी जो है ये योजना फ्री है। एस एम एफ की मैं बात कर लेता हूं, इसमें बिल्कुल फ्री है। दूसरी कैटेगरी की मैं बात कर लूं, राज्य के जो समित समस्त संविदा कर्मचारी हैं सबके लिए ये फ्री है, चाहे वो समस्त विभाग, बोर्ड, निगम, सरकारी कंपनियों में जो संविदा कर्मचारी की कैटेगरी है वो इसमें बिल्कुल फ्री रखी गई है, यानी संविदा कर्मचारियों के लिए भी ये योजना बिल्कुल फ्री है, उनमें कुछ पेड करने की जरूरत नहीं है और उनको 10 लाख रुपए तक का इसके तहत इलाज दिया जा रहा है। साथ ही साथ राज्य सरकार द्वारा कोविड 19 अनुग्रह राशि भुगतान प्रदान करने वाले निराश्रित एवं ऐसा है परिवार भी जो इसके पात्र होंगे जिन्होंने पिछली साल कोविड 19 का जो मैं बात कर लूं, कोविड 19 अनुग्रह राशि ग्रहण की गई है, वो परिवार भी इसमें निःशुल्क पात्र होंगे। अब बात आ जाती है इसकी लास्ट जो पेड कैटेगरी है, कौन कौन से जो है अंतर्गत आते हैं पेड कैटेगरी के, मैं बता दूं। इसके अलावा खास सुरक्षा और जो आपके सीमांत लघु कृषि हो गए, संविदा कर्मचारी हो गए, या जिन्होंने को, कोरोना जो है अनुग्रह राशि प्राप्त की, उसके अलावा जो शेष कैटेगरीज बनती है जो सबको जो है साढ़े आठ सौ रुपए का इसमें प्रीमियम भरना पड़ता है, आपको आपको सालाना साढ़े आठ सौ रुपए इसमें कटवाने पड़ते हैं प्रदेश के सभी जो गवर्नमेंट कर्मचारी हैं। और साथ ही साथ जो अन्य कैटेगरी बच गई उनको इसमें साढ़े आठ सौ रुपये भुगतान करके आपको इस योजना का पात्र मिल जाएगा, इलाज का फायदा हो जाएगा। ठीक है, तो ये इसमें जानकारी थी कि मैंने आपको बता दिया कौन कौन सी कैटेगरीज को इसमें फ्री रखा गया। अब आगे और बात कर लेते हैं, देखिए इस योजना के ऊपर अपन बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया सभी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम और सामाजिक आर्थिक जनगणना के पात्र लाभार्थियों को पहले से ही स्वास्थ्य बीमा योजना का लाभ मिल रहा है। जो भी देखिए खाद्य सुरक्षा एनएफसी में जुड़ा है, जिनका राशन कार्ड खाद्य सुरक्षा में जुड़ा हुआ है, उनको करवाने की जरूरत ही नहीं है। और जो जनगणना के पात्र उनकी ऑटोमेटिक ही जो है आपकी रिन्यू हो जाएगी पॉलिसी, आपको करवाने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, दूसरी आगे इसमें बात कर लेते हैं, लेकिन अब छोटे सीमांत किसान अथवा संविदा कर्मियों को भी मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना के माध्यम से मुफ्त चिकित्सा लाभ उठाएंगे। राज्य के अन्य परिवारों को केवल आठ सौ रुपये प्रति वर्ष का प्रीमियम का भुगतान कर इस योजना का लाभ उठा सकेंगे। संविदा कर्मचारी और जो आपके अन्य लघु और सीमांत किसान भी इसमें फ्री है, लेकिन अन्य जो कैटेगरी बच जाती है, जो भी राज्य सरकार के कर्मचारी हैं या अन्य कैटेगरी बच, उनको अपनी जो है पॉलिसी रिन्यू करवानी होगी। साढ़े आठ सौ रुपये आपको सालाना भरने पड़ेंगे और सरकार आपको दस लाख रुपए तक का इलाज इसमें मुहैया करा रही है। एनएफसी जो खास सुरक्षा योजना में जुड़े हुए हैं, जो फ्री है, उनको जो है अपनी जो है आपको कराने की पॉलिसी कराने की रिन्यू नहीं, आपकी ऑटोमेटिक जो है रिन्यू हो जाएगी पॉलिसी। आगे और बात कर लेते हैं इस योजना के कि आवश्यक दस्तावेज क्या लगेंगे आपके इस, इस योजना में। आवश्यक दस्तावेज की मैं बात कर लेता हूं, आपको चाहिए क्या। देखिए इसमें सबसे बड़ा जो योगदान, अगर राजस्थान सरकार के आप किसी भी योजना का पात्र लेना चाहते हैं, पात्रता लेना चाहिए, तो आपके पास जन आधार कार्ड होना चाहिए। जन आधार कार्ड हो, जन आधार कार्ड आपका पास नंबर हो, जन आधार कार्ड की पंजीकरण जो रसीद संख्या होती है वो आपके पास, और साथ ही साथ आपका आधार कार्ड नंबर होना आवश्यक है। इसके लिए दो डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, आपके पास जन आधार कार्ड हो और आपका आधार कार्ड हो, उससे ही आपका जो है भुगतान हो जाएगा, प्रीमियम कट जाएगा। आप किसी भी नज़दीकी ई मित्र केंद्र पर जाके इसका जो है आप जो प्रीमियम कटवा सकते हैं, यानी आवेदन करवा सकते हैं, जो भी पेड कैटेगरीज हैं। और जो भी निःशुल्क हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया खास सुरक्षा में जो जो भी पात्र खास सुरक्षा के, उन्हें कराने की जरूरत नहीं है, उनको ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाएगा, ठीक है। और आप साथ ही साथ अगर आप स्वयं करना चाहते हैं तो अपनी एसएसओ के माध्यम से भी आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और आगे इस योजना में बात कर लेते हैं तो देखिए ये कुछ दिन पहले जो है नोटिस निकाला गया था एक स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा, अब वो क्या है उसकी भी अपन बात कर लेते हैं। इसमें निःशुल्क श्रेणियों के अलावा सभी परिवार जिनकी बीमा अवधि 30 अप्रैल 2022 को समाप्त हो रही है, वे 1 मई से पहले साढ़े आठ सौ रुपये का आधा प्रीमियम जमा करवाकर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। नजदीकी ई मित्र अथवा स्वयं अपनी एसएसओ आईडी से किया जा सकता है। 30 अप्रैल के बाद रजिस्ट्रेशन करवाने वाले परिवारों के योजना का लाभ 3 महीने बाद अगस्त माह अगस्त माह से मिलेगा। यानी अगर आप मान लीजिए आपको जो रिन्यूअल आपकी पॉलिसी जो है 30 अप्रैल को खत्म हो जाएगी, जिन्होंने भी साढ़े आठ सौ रुपये इसके भर के भुगतान करके प्रीमियम लिया था, वो पॉलिसी आपकी जो है 30 अप्रैल को समाप्त हो जाएगी। अगर आप 30 अप्रैल से पहले ये रिन्यू करवा लेते हैं तो आपकी पॉलिसी शुरू हो जाएगी, आपको गैप नहीं आएगा। लेकिन आप अगर 30 अप्रैल के बाद करवाएंगे तो जो 30 अप्रैल के बाद यानी 1 मई से जो भी नवीनीकरण करवाएगा, इसका जो उसकी पॉलिसी लागू होगी वो तीन महीने बाद होगी, यानी जो लागू होगी उसका जो आपको फायदा है वो अगस्त में मिलेगा। यानी जिन्होंने मान लीजिए साढ़े आठ सौ रुपये प्रीमियम भरा है और वो इस योजना का फायदा लेना चाहते हैं, उनके परिवार में कभी कोई बीमार हो गया तो अगस्त तक आप उसका फायदा नहीं उठा पाएंगे। उनको अगर आप हॉस्पिटल में एडमिट कराते हैं किसी कारणवश तो आपको उसका जो है भुगतान करना पड़ेगा। लेकिन आप अगर तीस अप्रैल से पहले पहले ये नवीनीकरण करवा देते हैं तो आपकी पॉलिसी ऑटोमेटिकली रिन्यूअल हो जाएगी, वो रिन्यूअल हो जाएगी और गैप नहीं आएगा। लेकिन अगर तीस अप्रैल के बाद करवाते हैं तो उसका लाभ आपको फिर अगस्त माह से मिलना शुरू होगा, तीन महीने तक उसका लाभ नहीं मिलेगा। ये एक बड़ी अपडेट है जो मैंने आपको दी है कि तीस अगर आपने साढ़े आठ सौ रुपये का पिछली साल प्रीमियम लिया था मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना का, तो आप जल्दी ही नजदीकी ई मित्र केंद्र पर जाएं और तीस अप्रैल से पहले अपनी पॉलिसी को रिन्यू करवा लें, अथवा आपको जो है अगर आप तीस अप्रैल के बाद कराते हैं तो उसका लाभ आपको जो है एक मई से मिलना, एक मई अगर मई में अगर आप कराते हैं तो उसका लाभ आपको फिर अगस्त माह में मिलेगा। तीन महीने तक आपको इस योजना का लाभ नहीं मिल पाएगा। तो ये इसमें एक जानकारी थी। और आगे अपन बात कर लेते हैं मुख्यमंत्री चिरंजीवी योजना के बारे में। ये देख सकते हैं आप न्यूज़पेपर में भी इसकी जानकारी आपको देखने को मिलेगी। एक ये कटिंग हमारे पास है जो मैं आपको दिखा देता हूं। तीस अप्रैल तक दोबारा नहीं, तीस अप्रैल तक दोबारा नहीं कराया पंजीकरण तो अगस्त से मिलेगा लाभ। यानी तीस अप्रैल तक नहीं कराया तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि तीन महीने आपको लाभ नहीं मिलेगा, अगस्त तक आपको लाभ मिलेगा। अब मुख्यमंत्री जो अपने जो ये चिकित्सा मंत्री उन्होंने बताया इसमें नौ बोन मैरो ट्रांसप्लांट, आठ लीवर ट्रांसप्लांट, सात हार्ट ट्रांसप्लांट के पैकेजों को भी जोड़ा गया है। जैसे मैंने आपको बताया अट्ठारह नए पैकेजेस जोड़े गए हैं जिसमें किडनी ट्रांसप्लांट है, आपके bone marrow bone marrow transplant है, आपका हार्ट सर्जरी ट्रांसप्लांट है। इसमें कुल मिला के अट्ठारह नए पैकेजेस और पांच सौ सत्तानवे अन्य बीमारियों के पैकेजेस इस योजना में जोड़े गए हैं, क्योंकि जो अब पहले पांच लाख था उसको दस लाख तक बढ़ा दिया गया है। ये जो जानकारी दी है स्वास्थ्य मंत्री ने दी है, राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री जी ने ने ये जानकारी दी है। तो ये इसमें आप देख सकते हैं, इसमें क्लियर दे रखा है कि अगर आप तीस अप्रैल तक इसको रिन्यूअल करवा लेते हैं तो आपको गैप नहीं आएगा। लेकिन अगर आप तीस अप्रैल के बाद रिन्यू कराते हैं, एक मई में आप रिन्यू करवाते हैं या हम कभी भी तीस अप्रैल के बाद कराते हैं, तो फिर आपको जो फायदा मिलेगा वो अगस्त माह से मिलेगा। उस दौरान अगर आपको कोई समस्या होती है, आप हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं, तो ये योजना जो है लागू नहीं होगी आपकी अगर तीस अप्रैल तक आप रिन्यू नहीं करवाते हैं। तो दोस्तों ये एक बड़ी अपडेट थी कि आपको अगर रिन्यू करवाना है तो आपको तीस अप्रैल तक इसको रिन्यू करवाना होगा, अन्यथा आप जो है इस योजना का लाभ नहीं उठा पाएंगे तीन महीने तक, अगस्त माह तक। अगर आपने पिछले साल इसमें साढ़े आठ सौ रुपये भर के प्रीमियम लिया था तो अभी अपनी नजदीकी मित्र केंद्र पर जाइए और साढ़े आठ सौ रुपये पेड कर कर पॉलिसी को दोबारा रिन्यू करवाइए, ताकि जो तीन महीने का गैप है इस पॉलिसी में आपके ना है। अगर आप लेट करेंगे, अप्रैल के बाद करेंगे, तो फिर इसका जो फायदा है आपको अगस्त माह से मिलना शुरू होगा। मैंने आपको बता दिया कि इसमें पहले पांच लाख तक का आपको बीमा दिया जाता, अब वो दस लाख बढ़ा दिया गया है।
किडनी किडनी ट्रांसप्लांट समेत 18 नए पैकेजों को जोड़ा गया है, जिसमें बोन मैरो ट्रांसप्लांट है आपका, हार्ट सर्जरी ट्रांसप्लांट है, आपके किडनी ट्रांसप्लांट है और पंद्रह सौ सत्तानवे अन्य बीमारियों के पैकेजेस इसमें जोड़े गए हैं। और साथ ही साथ गवर्नमेंट जो है इसमें अब प्राइवेट हॉस्पिटलों का भी पंजीकरण करवा रही है, वो इसमें जुड़ सकते हैं और जल्दी आपको बड़े लेवल पर एक अच्छी स्वास्थ्य सुविधा देने की राजस्थान गवर्नमेंट की जो है तैयारी चल रही है। तो योजना में अगर आप जुड़े हुए हैं तो जल्दी से और जुड़ जाइए अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो। जैसे जो भी जिन्होंने भी पिछले साल नहीं करवाया था तो वो जुड़ सकते हैं। एक बेहतरीन योजना है राजस्थान सरकार की स्वास्थ्य बीमा योजना है, काफी लोग इसका फायदा उठा रहे हैं। और जो खास सुरक्षा में जुड़े हुए हैं, खास सुरक्षा में जो भी जुड़े हुए हैं और आर्थिक जनगणना में जो जुड़े हुए हैं, लघु सीमांत किसान हैं, खासकर जो खास सुरक्षा में जुड़े हुए हैं उनको नवीनीकरण की कोई आवश्यकता नहीं है, उनका ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाएगा, तो उन्हें कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन हाँ, जिन्होंने प्रीमियम लिया था साढ़े आठ सौ का, जो भी आपने पेड करके प्रीमियम लिया है, तो वो नज़दीकी मित्र केंद्र पर जाएं और तीस अप्रैल से पहले पहले अपनी पॉलिसी को दोबारा रिन्यू करवाएं, अन्यथा आपको तीन महीने बाद तक जो है लाभ मिलेगा। तो पूरी जानकारी मैंने आपको वीडियो में दे दी है, मैंने योजना की पूरी जानकारी आपको दे दी है और अपडेट क्या आई है नई वो भी मैंने आपको दे दी है। तो जल्दी जाइए अपने नज़दीकी मित्र केंद्र पर और पॉलिसी को रिन्यू करवाइए। मिलते हैं ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। वीडियो को शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आप वीडियो देख लेते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बहुत कम लोग हैं जो चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, वीडियो देख के चले जाते हैं। दोस्तों हमारा कोशिश ये हमारी कोशिश यही है कि हम लगातार आपके लिए हेल्पफुल कंटेंट लाते रहें, जो आपको जानकारी मिलती रहे आपको सरकारी योजनाओं की। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे चैनल पर बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस आने वाली है। Thank you very much, thank you for watching.